आज लाने को मेरी प्यारी से यूट्यूब की फैमिली मैं उमीद करती हूँ आप सब लोग घ्रिया से होंगे और ठीक होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं एककरी एककरी जो वेदर आ रहा है विंटर का तो उसके लिए तो बेस्ट है तो चलिए हम 3 टेबली स्पून ओई लेते लिए चली और में थोड़ा सा हम GS जिंजर डालेंगते जिंजर में 2 इंच का तुक्रा लिया था उसे बी मैंने आसे रफली कट कर लिया और हम हम इसमें 4 टामें in डाला लेbbe 4 ओंन्य इसमें के बाद … हम इसंगी अफूरा सा टॉस करने के बद हम एill हम 것도 इसे फुल कुक करना हें अब इसका पेस्ट बनाएंगे और यह तरी टॉमेट्यो ज़िन हमें 5 से कॉछा ये दर्च तरी तोमेट्योज में पर जुआ कर लिया है और यह ग्रेवी में थोड़ा से डिफ्रेंट बनारी हूँ सभी लोग एक करी की ग्रेवी जो नॉमल बनती है वैसे बनाते हैं लेकिन मैं थोड़ा से चेंज करके बना रही हूँ थोड़ा सा मिसमें सॉल्ट भी एड कर देंगे तो जल्दी हमारा कुक ह तो चलिए एक बार हम इसे ओपन करके एक बार चेक कर लेते हैं आप देख सकते हैं टॉमेटो अभी हमारे अच्छे से गले नहीं है कुक नहीं हुए तो हमें टॉमेटो को अभी कुक करना है में राए मसाले कर दे रहे हैं यह मै ने 1 स्पून कास Przy्ल 개 याल मिर्चंस बॉ Scoutmen जो आगा चाहिए मिली यह मैं लिया है है कि वह दुटा सम आनगा है इन भी तो सब को मिक्स करके फिर हम हम इसे कुख होने के लिए अगर इस स्टेज पे आपके मसाले लग रहा है आपको लग रहे हैं या जल रहे हैं तो आप थोड़ा से इसमें पानी भी आड़ कर सकते हैं और फिर आप इसे कुख कर सकते हैं कि देखिए कास्मीरी लाल मिर्च जाने के बाद कितना अच्छा इसका कलर आ गया है अब हम इसकी लेड लगा के हम इसे कुख करेंगे देखि हमारे टोमैटोज पूरी तरह से डण हो गया है और पूरी तरह से पक गया है यह हमारी ग्रेवी के लिए तयार हो गया अब हम इसे थोड़ा सा कूल कर लेंगे फिर उसके बाद हम इसकी एक पेस्ट बना लेंगे इस तरह से आप इसको थोड़ा सा मैश भी कर लीजेगा अगर आपके थोड़े से टोमेटोस कुछ भी बचे होंगे तो वो मैश होके भी अच्छे से गल जाएंगे मेरे एक दो कुछ रह गये थे तो मैं उसे अच्छे से मैश कर ले रही हूँ अगर आपको रैसिपी पसंदाती है तो प्लीज आप लाइट करिएगा मेरे चैनल को संस्क्राइब ज jutरूर करिएगा संस्क्राइब करने के पैसे नहीं लगते हैं तो चलिए हम इसका पेस्ट बना लेते हैं यह देखिए मैंने इसका पेस्ट बना लिया है और अभ हम इसमे oil नहीं add करेंगे, हम इसमे आधा कप पानी add करेंगे मैंने सुझाई पानी add किया है बिसिकली सभी लोग औयल में बनाते हैं लेकिन मैं पानी में बना रही हुआ आजकल सब भी लोग थोड़ा सा healthy कुछ बनाते हैं, तो ये देखिए मैंने इसमें सारी gravy को डाल दिया हैं, और अब हम इसे cook होने के लिए रख देंगे, जब तक हमारी ये gravy cook होती है, एक को मैंने बॉइल कर लिया था, मैं किसी दिन आप से शेयर करूँगी, perfect एक को बॉइल करने की रेसिपी, मैं किसी दिन आप से ज़रूर शेयर करूँगी, मैं इसमें थोड़ा सा हम सॉल डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, और थोड़ा सा कास्मीरी लाल मिर्चु और थोड़ी सी डालेंगे, हाफ स्पून मैंने आट कर रहा है, और ये रेड चिली पाउडर है, हाफ स्पून, और इन सब चीजों को हम मिक्स कर देंगे, और इसे लीड लगा के हम कुख होने देंगे, ये एग है हमारे, इन्हें मैंने पहले से बॉइल कर लिया था, मैं इसकी आप से किसी दिन रेसिपी शेयर करूंगी, ये देखे, हमारे कुख हो गया है, कितने अच्छे से ग्रेवी, और मैंने ये दो चमच घी लिया है, एक को फोक की मदद से, ऐसे मैं इसमें छेद करूंगी, आप एक में चाहिए, जितना भी छेद करिये, एक के अंदर कभी भी फ्लेवर नहीं जाता है, एक ऐसी चीज है क कि इसमें कभी फ्लेवर कोई डाल ही नहीं सका है, अब हम इसमें एक को डाल देंगे, एक को हमें फ्राइ करना है, ज्यादा फ्राइ नहीं करना है, लाइट फ्राइ करना है, इसमें थोड़ी सी हमकास मेरी लाल मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा एक का कलर चेंज हो जाने के ल तो यह देखिए हमारी gravy almost बन के तयार हो गई है अब हम इसमें सारे एक को add कर देंगे एक को बहुत कुक मत करिएगा एक जब ज़्यादा कुक हो जाता है तो बहुत च्रिंग जैसा sticky टाइप का हो जाता है तो वो खाने में मज़ा नहीं आता है तो यह देखिए gravy हमारी बन के तयार होगी थोड़ी सी हरीधनिया से हम इसे garnish करेंगे और अब हम इसे serve करते हैं और अगर आपको recipe पसंद आए तो आप please like करिएगा शेयर करिएगा comment करिएगा और मेरे channel को जरूर subscribe करिएगा please support मी और आप इस तरह से चाकू से भी cut लगा सकते है अगर आपको recipe पसंद आती है तो आप please मेरे channel को जरूर subscribe करिएगा बहुत मज़े के बनते हैं एक बार आप यह नहीं तेरे का एक बना के जरूर ट्रय करिएगा बाई-बाई-बाई-आप आफिज टेक क्यार तरह में पर आप बनते हैं धन्मेंगे को जरूर आप जबता हैं तिंद का लिएगा नहीं तो आपको में क्बाईगाँ अबाईगा यहर। झाल झाल